फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A K Singh और आज फिर हम अपने सी सी प्रैक्टिकल को देखेंगे, यानी कि अपना जो बी एल I S के जो प्रैक्टिकल चल रहा है। और प्रैक्टिकल में हमने सी सी को स्टार्ट कर लिया था, सी सी का आपका मैंने बता दिया था। और बच्चा आप सभी ने, यानी कि आप सभी ने कहीं ना कहीं सी सी को जितने भी मेन क्लासेस हैं कि एल किस में आ रहा है, ए किस में आ रहा है, बड़ा छोटा ए किस में आ रहा है, तो ये सारे आपने लिख लिए होंगे। ए जेड क्या है, मैथमेटिक्स का कोड क्या है, तो ये सारे आपने कोड लिख लिए होंगे। क्योंकि ये लिखे बिना मैं भी आगे नहीं जा सकता और अगर आगे मैं समझाऊं तो आपको समझ में नहीं आएगा, वो हर टाइम कोड देखने पड़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। और सबसे पहले क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को Subscribe करना है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। और एक चीज़ ध्यान रखिए, आज आपके वर्धमान यूनिवर्सिटी के जो असाइनमेंट है उसे भी कराया जाएगा, तो उसे भी एक नज़र में हम देखेंगे, तो उसको भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको बता दूंगा कि ये क्वेश्चन आ सकता है या फिर नहीं आ सकता, मतलब उसमें असाइनमेंट में से आपको बता दूंगा, जैसे आपको और असाइनमेंट करवाए हैं। उत्तराखंड ओपन यूनिवर्सिटी वाले बच्चे ने किसी ने भी अभी तक मुझे असाइनमेंट नहीं भेजा है, तो वो नहीं हो पाए हैं। तो चलिए आज का यानी कि सी सी के प्रैक्टिकल में क्या है, यानी कि आपका introduction and use of five fundamental categories के बारे में। सबको पता है कि P M E S T, ठीक है, personality, matter, energy, space, time, ये सबको रटा पड़ा है। को इसके सिंबल्स क्या है ये भी आपको पता होंगे। तो इस चीज़ को लेके चलते हैं, आज देखते हैं आपकी बुक में क्या बताया गया। ठीक है, सबसे पहले आपका आता है पर्सनैलिटी, कॉमा, पदार्थ, मैटर मतलब, फिर आपका semicolon, energy, colon, space, dot, और आपका काल, सिंगल इन्वर्टेड कॉमा। ठीक है, ये आपको चीज़ें पता चल गई। अब आपका यहाँ पर जो चीज़ें लिखी गई इसे थोड़ा ध्यान से समझिए। देखिए, पी एम एस टी पुकारा जाता है, यानी कि पुकारा पी ई एम एस टी किया जाता है। इन्हें एकल भी यानी कि एकल भी कहा जा सकता है। किसी भी विषय में एक से अधिक पक्ष हो सकते हैं, यानी कि एक से अधिक पक्ष हो सकते हैं, जैसे काल हो गया, समय हो गया, चीज़ें हो गई। जैसे आपसे पूछे आफ्टर इंडिपेंडेंट, यानी कि हिस्ट्री ऑफ यानी कि पॉलिटिकल हिस्ट्री इन आफ्टर 1956 इस तरह से दे दिया, या फिर फोर्टी सेवन दे दिया, तो आपको फोर्टी सेवन यानी कि आफ्टर बताना है, बिफोर बता दिया। अब बिफोर और आफ्टर वाले एरो आपको मैंने बताए थे, वो भी आपको याद होने चाहिए, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे चलते हैं। इसका जो व्यवस्थापन अमूर्त से मूर्त की ओर है, किससे, यानी कि अमूर्त मतलब कुछ चीज़ हमें पता नहीं, उससे मूर्त की तरफ है, ठीक है, की ओर है। अर्थात वर्गीकरण करते समय इस पक्षों को की पहचान शीर्षक में विपरीत क्रम अर्थात P S E M P में भी की जानी चाहिए, ठीक है। यानी कि पहले टाइम, फिर स्पेस, फिर एनर्जी, फिर मैटर, फिर पर्सन, इस तरह भी करी जानी चाहिए। तो इस चीज़ का आप समझ गए। तो इसने कहा कि भाई सीधी नहीं उल्टी भी होनी चाहिए, विपरीत क्रम में भी होनी चाहिए। चलिए आगे चलते हैं, आगे देखते हैं। अब फाइव एलिमेंट्स आपके सारे के सारे आपको पढ़ बताए हुए हैं, यानी कि सबसे पहले आता है पर्सनैलिटी फैक्ट। तो पर्सनैलिटी फैक्ट में जितनी भी कहीं ना कहीं चीज़ें हैं, यानी कि मनुष्य में व्यक्ति एक तरह से क्या है, मनुष्य को व्यक्तित्व के अनेक जो गुण हैं और उसके अनुसार जो चीज़ें हैं उसको लेके चला गया। और रंगनाथन जी ने कहा है जो भी मेथड्स होते हैं, जो भी हम क्या करते हैं चीज़ों का अनुपालन करते हैं, मूल्य श्रेणी में काल हो गया, भौतिक विभाजन हो गया, ऊर्जा हो गया, उसके पदार्थ हो गए, उसको व्यक्त करते हैं। और कहीं ना कहीं हम जब एक व्यक्ति या एक व्यक्ति, वह व्यक्ति या कोई भी व्यक्ति की श्रेणी में रखते हैं तो उसमें कहीं ना कहीं कोमा का चिन्ह चिन्हित करते हैं। कैसे क्या करते हैं, कोमा से चिन्हित करते हैं। जैसे आपका क्या आ जाएगा, ये क्या है, इंजीनियरिंग, तो ये आपका हो गया, ठीक है। नोटेशन क्या है, डी। उसका प्रश्न यानी कि पर्सनैलिटी फैक्टर क्या है, फैक्ट क्या है, कार्य, ठीक है। केमिस्ट्री किसके लिए, उसके सब जो सब्सटेंसेस हैं और ये सारी चीज़ें यानी कि द्रव्य के लिए। फिर क्या है आपका बायोलॉजी अंग के लिए, बॉटनी पौधे के लिए यानी कि पौधे के अंतर्गत आ रही है, पर्सनैलिटी की पौधे वाली है। मेडिसिन किस किस के लिए, मानव शरीर के क्या नाम अंगों के लिए। तो इस तरह से आपके क्या है ये सारे व्यक्तिगत या फिर एक तरह से पर्सनैलिटी फैक्ट्स आ जाएंगे, ठीक है। अब जैसे उदाहरण दिया गया है, उदाहरण में आपको एक चीज़ मैं आपको बता दूं, देखिए जैसे आपका क्या है, ये आपका है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, सबसे ज़्यादा पूछा जाता है डीडीसी में, डीडीसी में पूछा जाता है, सीसी में पूछा जा सकता है, टाइम की बात है। फिर, फिर एक पूछा जाएगा library से रिलेटेड, कोई भी library से रिलेटेड। library में आपको पता है कि किसका है, दो किसका है और आगे किस चीज़ के हैं। जैसे आपको दिखाया गया दो इसका है, यूनिवर्सल library आपका ये आ गया, थीसिस इन यूनिवर्सिटी library आ गया, फिर आपका क्या है साउंड बुक आ गया, फिर आपका एजुकेशन, सॉरी एजुकेशन मतलब इकोनॉमिक्स आ गया। तो इस तरह से आपको क्या करना है, चीज़ों को लेके चलना है। अब चीज़ों को लेके चलना है, ये किसके अंदर क्या है, मैटर के अंदर, यानी कि आपका जो पीएम यानी कि पर्सनैलिटी मैटर आ गया, पदार्थ। फिर आपका क्या आ जाएगा, एनर्जी आ गया। एनर्जी किसकी है, चल रही है, जैसे आपकी एनर्जी में क्या होगा, जिसमें हम हमेशा कार्य करते हैं, क्रिया के यानी कि अभ्यास होते हैं और क्रियाकलाप और समाधान और उसकी गतिविधियों के आदि को दर्शाते हैं। क्या करते हैं, दर्शाते हैं। तो जैसे क्या है फिजिकल केमिस्ट्री, तो क्या है आपकी आ जाएगी। और लिखना भी हमें उसी तरह है, किस तरह से है, जैसे आपका क्या है क्लासिफिकेशन इन library, library का कोड क्या है दो, फिर हम क्या लगा दिया, ये लगा दिया और इसके अंतर्गत ये इस तरह से लिखना है, ठीक है। ये बिल्कुल आपको आसानी से बताया गया। जैसे आपका क्या है, यहाँ पर क्या था, ये वाला यूज़ हो रहा है। आगे आ जाता है स्पेस टाइम, यानी कि स्पेसिंग की बात आती है। अब जैसे स्पेस किसके अंतर्गत आता है, स्पेस का मतलब वो स्पेस नहीं जो आपको यानी कि ब्रह्मांड, स्पेस का मतलब है कि किस जगह की बात हो रही है। जैसे हम क्या कर रहे हैं, हम कौन से स्पेस में रह रहे हैं, हम एशिया के इंडिया स्पेस में रह रहे हैं, यानी कि इंडिया में रह रहे हैं। तो यानी कि आपका हो जाएगा कोड हो जाएगा फोर्टी फोर। और वी किसका है, यानी हिस्ट्री का, हिस्ट्री, हिस्ट्री का फोर्टी फोर, सिंपल कोड है। ब्रिटिश लॉ, ब्रिटिश का कोड क्या है, यानी कि लॉ का कोड क्या है जेड, और ब्रिटिश का कोड क्या है फिफ्टी सिक्स। इस तरह से आपकी libraries in America, America library का कोड क्या है टू, और अमेरिका का कोड क्या है ये आपका हो जाएगा, ठीक है। एग्रीकल्चर इन इंडिया, एग्रीकल्चर का कोड क्या है जे, और फिर आपका ये लग के सॉरी डॉट लगना है ना इसमें, तो ये आपका ये हो जाएगा। तो ये आपको समझ गए, स्पेसिंग में समझ गए। अब लास्ट बचता है समय। समय में सबसे ज़्यादा आपको चीज़ें समझने की ज़रूरत है। समय में देखिए, मैं जो आपको कह रहा था ये वाली एरो और ये सबसे पहले आएगी एम, मतलब आपका अट्ठारह सौ से लेकर, ठीक है, अट्ठारह निन्यानवे तक। फिर आपका जैसे आपका क्या है सत्रह सौ से लेकर सत्रह निन्यानवे तक का अलग कोड है। इस तरह से कोड आपको सारे के सारे मिल जाएंगे, जिसे हम क्रोनोलॉजिक ड्राइव के रूप में या फिर आपके क्रोनोलॉजिकल जैसे क्या है समय के रूप में आपका प्रयोग करते हैं, ठीक है। और ये कहाँ पर मिलेगा आपको, यानी कि सारणी तीन के अंतर्गत मिलेगा, ठीक है। फिर आपका आ जाता है एन, एन मतलब आपका आ जाएगा नब्बे से लेकर निन्यानवे तक। एडी मतलब एडी के फुल फॉर्म बता सकता कोई? देखिए ये है जीरो, यहाँ से पीछे हम चलते हैं उल्टी दिशा में, यानी कि एक दो तीन चार, यहाँ से चलते हैं हम एक दो आगे की तरफ, यानी कि हम कब जी कौन से उसमें जी रहे हैं, एडी में 2024 में चल रहे हैं। अब अगले साल आने वाला है 2025, ठीक है। हम मतलब जीरो से 25 तक इधर की तरफ आगे की तरफ बढ़े, फिर इधर से मतलब बीसी, ठीक है, ये भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अब आता है एम अस्सी पूछ लिया आपसे, तो एम का मतलब क्या है, यानी कि 18 से इससे उसमें आएगा। अब इसमें क्या लिखी जाती है, लास्ट डिजिट लिखी जाती है। जैसे आपका क्या है 1994 आ जाएगा तो लास्ट डिजिट लिखी जाएगी, और 94 किस 19 किसके एन नाइन्टी फोर, आपका 95 आ जाए तो एन एन नाइन्टी फाइव। तो ये आपको ध्यान में रखना है दोनों चीज़ों का। फिर आपका आ जाएगा विंटर, फिर आपका ये सब। अच्छा एक चीज़ आपको ये बतानी थी, जैसे मैंने आपको बताया था बिफोर एंड आफ्टर, अगर आपसे पूछ लिया जाए, यानी कि आपके इसमें दे दिया जाए 1947 से 1995 तक की कोई किताब का सिंबल दे दिया जाए, तो सबसे पहले क्या है 90, यानी कि 95 बड़ा है इसमें, तो इसमें लिखेंगे एन नाइन्टी फाइव से एरो किसकी तरफ करेंगे, बड़े वाले की तरफ, और एन फोर्टी सेवन तक। मान लीजिए आपने लिखा 1947 से लेकर 1999 तक, तो आपको लिखना पड़ेगा एन नाइन्टी नाइन पहले, एरो दे दिया मैंने कि ये बड़ा है, और इसमें लिख दिया एन फोर्टी सेवन, ठीक है, समझ में आ गया आपको। अब आती है बिफोर एंड आफ्टर की बात। अब बिफोर मतलब कि आज़ादी से पहले, यानी कि 1947 से पहले, तो हम ऐसे ही लगाएंगे एन फोर्टी सेवन यानी कि पीछे की तरफ, हम चल रहे हैं पीछे की तरफ, ठीक है। इसमें क्या होगा, पीछे की तरफ, हमने क्या करा, पीछे की तरफ कर दिया। हम जब क्या करेंगे, जैसे आपको मैंने बताया यहाँ से पीछे की तरफ चले तो पीछे की तरफ, तो ऐसे ही क्या करेंगे, पीछे की तरफ एरो लगा देंगे। अगर आफ्टर लिखेंगे तो आफ्टर में क्या लिखाएंगे, इस तरह एरो लगाएंगे। तो ये एरो ध्यान में रखना, ये यहाँ पर सबसे ज़्यादा गलती होती है, ठीक है, इसको नोट कर लो, ठीक है, इम्पोर्टेंट है। जैसे आपका क्या है, ये दिया गया है आपका, मान लीजिए हिस्ट्री बिफोर नाइनटीन सेंचुरी। अब नाइनटीन सेंचुरी, अब इसमें दे दिया खाली सेंचुरी, अब सेंचुरी में ये नहीं लिखा जाएगा 19 लिख दो इस तरह नहीं, तो हिस्ट्री का क्या हो जाएगा वी, ठीक है, और ये किसके अंतर्गत आ गया आपका एम करके आपने नाइनटीन सेंचुरी कर दिया आपने, ठीक है। तो ये आपका इस तरह से चल जाएगा, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। ये आपके सारे के सारे टाइटल हो जाएंगे आपके आज के अभ्यास के सारे के सारे। ये जो है यानी राइस क्रॉप, ये आपका प्रैक्टिकल में आ चुका है, ये प्रैक्टिकल असाइनमेंट में भी आ चुका है, प्रैक्टिकल में भी आ चुका है। राइस क्रॉप आया था मेरे टाइम पे ही आया था, यानी कि जब मैंने बिलीव करी थी तब आया था। फिर आपका एक और और, और राजस्थान, इसमें राजस्थान नहीं पूछा जाएगा, इसमें क्या है, जैसे ये किसकी किताब है, ये राजस्थान की किताब से उठाया हुआ है पूरा पूरा, ठीक है। तो वहाँ से भी इस तरह, इसलिए मैं कहता हूँ कि कोड जितने भी हैं सारे के सारे उठा लो। एक ये क्या है, एनालिटिकल वाला पूछा जा सकता है, एक आपका एजुकेशन वाला पूछा जा सकता है, ठीक है, एजुकेशन library, डिसीज़ वाला पूछा जा सकता है, ठीक है। ये आपको ध्यान में रखने हैं। चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पर आती है बात, जैसे कि इसमें बताया गया है, यानी कि आपका राउंड्स, यानी कि अवतरित, यानी कि आवर्तन और स्तर। तो आवर्तन और स्तर में जब आपकी बात आती है, यानी कि राउंड और इसकी, और एक चीज़ मैं आपको बहुत पहले से कहता आ रहा हूँ, प्रैक्टिकल को थोड़ा इंग्लिश में, यानी कि library को थोड़ा इंग्लिश में यूज़ कर लेना, नहीं तो बहुत सारे टर्म गलत होनी ही होनी है, ठीक है। इसलिए फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा जो इंग्लिश स्टूडेंट्स हैं या फिर इंग्लिश में कर रहे हैं, उनके नंबर आपको ज़्यादा देखने के लिए इसलिए मिलेंगे क्योंकि वो इंग्लिश में पढ़ना है और इंग्लिश में समझना है। आपको क्या करना है, हिंदी में तो पढ़ना है और कुछ चीज़ें इंग्लिश में पढ़नी है, तो वहाँ पर क्या हो जाता है, दिक्कत हो जाती है, ठीक है। जैसे मेरे साथ भी आप जब मैं आपको पढ़ाता रहता हूँ, भाई हिंदी में कुछ और है, इंग्लिश में कुछ और है, वो थोड़ा सा कभी-कभी दिक्कत हो जाती है। तो इसलिए मैं आपको पहले ही कहता हूँ कि आपको भी इस चीज़ का ध्यान रखना है, इंग्लिश में थोड़े से टर्म्स इंग्लिश में भी याद कर लेना, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यानी कि ये व्यक्तित्व पक्ष की बात आ जाती है, यानी कि राउंड्स ऑफ पर्सनैलिटी, जो इसमें कहीं ना कहीं पहले आपका प्रथम आ जाएगा, फिर आपका द्वितीय आ जाएंगे। ये पक्ष के अंतर्गत आपको तृतीय पक्ष किस तरह से चल रहे हैं, ये आपके इस चीज़ पर ध्यान रख। जैसे कि आपका देखिए प्रथम पक्ष की लेके चलते हैं, यहाँ पर आपका क्या है, एक फॉर्मूला आपको दिखाने को मिलेगा, जैसे P M E P two P यानी two M, two E, three क्या है P, three M, three E, इस तरह से दिए गए। यानी कि प्रथम राउंड में क्या है पर्सनैलिटी, ठीक है, ये आ गया। सेकंड में आपका क्या जाएगा P two, P two M, sorry two P, two M, two E, third में थर्ड पी, थर्ड एम और थर्ड ई, इस तरह से चलते हैं ये, ठीक है। पहला आपका आ गया बेसिक, ठीक है। दूसरे में आपको दिखाता हूँ मैं जनरल डिसीज इन लंग्स। तो जनरल डिसीज इन लंग्स के बारे में आपका आ जाएगा, जैसे इसमें दिखाया गया है कि इसमें क्या गया है, चिन्हों को बगैर योजन चिन्ह के ई पक्ष व टू पी पक्ष की एकल संख्याओं से जोड़ा है। किससे जोड़ा है? इससे, यानी कि एकल पक्ष के, यानी पी टू के, पर्सनैलिटी टू के अंतर्गत जोड़ा गया है। तो ये आपका क्या है, इसके अंतर्गत यानी कि फीवर डिसीज के अंतर्गत को प्रदर्शित करता है और कहीं ना कहीं आपका जो कोड बनेगा इसके अंतर्गत आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपकी सारी चीज़ें आ गई। सबसे आसान सीसी के जब प्रैक्टिकल होता है, सीसी के प्रैक्टिकल में हम जब नंबर निकालते हैं तो बहुत सारे नंबर आपको कहीं ना कहीं किताब में ही देखने को मिल जाएंगे। किसके अंतर्गत मिल जाएंगे? किताब में ही देखने के लिए मिल जाएंगे। और किताब में ही जैसे कि आपका पूछ लेगा लाइब-, library का एक, यानी कि library का एक पूछा जाएगा, यानी कि library से पूछा जाएगा, डिसीज से पूछा जाएगा, केमिस्ट्री, फिजिक्स और आपका बोटनी और एजुकेशन से पूछा जा सकता है, लॉ से कम पूछा जाता है। फिर आपका पूछा जाता है इंडस्ट्री से, इंडस्ट्री पूछा जाता है, अकाउंट से कई बार देखने के लिए मिला है, पर ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ मैटर्स के अंतर्गत चल रहे हैं, यानी कि मैटर के अंतर्गत चल रहे हैं। मैटर के बाद आता है स्तर की अभिव्यक्ति, यानी कि अभिव्यक्ति, और अभिव्यक्ति में कहीं ना कहीं जितनी भी आपकी आपके पी आ गया, एस आ गया, टी आ गया, ये सारे के सारे उनको क्या करता है, इस तरह को और उसके गहन वर्गीकरण की बात करता है, ठीक है। अब गहन वर्गीकरण में फिर दोबारा वही उसके लेवल्स, यानी कि प्रथम में क्या हो गया पी एस टी, सेकंड में इतना, थर्ड में इतना, इस तरह से चलते चल जाएंगे, लेवल्स के अंतर्गत आ जाएगा। जैसे आपका क्या है, यानी कि ए, अ, जैसे आपका क्या है, a bibliography of thesis publish, published in India up to 1977। अब 1977 का क्या आ जाएगा, अब बहुत सारे बच्चे क्या करेंगे यहाँ पर, अब इसने करा क्या है एन सेवन लिखा है, क्या ये सही है बताइए आप। जैसे आपका आ, आ गया बॉर्न इन 1880, तो 1880 में क्या लिख दिया उसने, एम एट्टी। अब इसके अंतर्गत क्या लिखा, एम एट्टी के अंतर्गत लिखा। अब एम एट्टी के अंतर्गत इसने थर्ड यानी कि थर्ड एम एट्टी के अंतर्गत लिखा, तो ये क्या सही है? यानी कि थर्ड लेवल में चला, थर्ड स्तर में चला, और थर्ड स्तर के क्या किसके अंतर्गत, टाइम के स्तर में। सेकंड में क्या है, सेकंड स्तर के अंतर्गत चला, तो सेकंड स्तर के अंतर्गत चला, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब कालिदास, ठीक है, तो ये भी आपको चीज़ें ध्यान में रखते हुए करके लेके चलनी है। चलिए आगे चलते हैं और देखता हूँ उसमें जो आपके काम की चीज़ हो, नहीं तो और तो कन्फ्यूज़न करेगी आपको, क्योंकि कन्फ्यूज़न अभी उस सिचुएशन में नहीं हो आप कि कन इस चीज़ को आसानी से समझ जाओ या कन्फ्यूज़न करके समझ जाओ। देखिए अब आते ही यानी कि जो विशिष्ट वर्ग की बात आती है, विशिष्ट वर्ग में आपके आ जाएंगे जैसे स्मॉल स्केल हो गया, लार्ज स्केल हो गया, प्राइवेट हो गया, पब्लिक हो गया, चिल्ड्रन हो गया, ओल्ड एज हो गया। तो इनको आपको सिंबल्स को, जैसे कि कई बार पूछा जाता है, ओल्ड एज का पूछा गया है, चाइल्ड का पूछा गया है, यानी स्पेशल्स का पूछा गया है, स्मॉल, लार्ज, प्राइवेट, और ये ये कहीं ना कहीं ध्यान रखना, इन्हें नोट करके रख लो। तो ये यानी कि स्पेशल लिस्ट के तौर पर आपको ये चीज़ें देखने के लिए मिल रही है इस बुक में। फिर आगे आपका आ जाता है पांच मूल श्रेणी के आधार पर वर्गीकरण की प्रक्रिया, ठीक है। पांच मूल श्रेणी के आधार पर जैसे कि आपका क्या है, E M P S T, ठीक है। सबसे पहले क्या है आपका एनर्जी, ठीक है, किस में चलेगा, एनर्जी, ठीक है। एनर्जी आपको पता लगी, एनर्जी किस चीज़ की एनर्जी आपके लेकर चल रही है, तो एनर्जी आपकी आ गई। फिर आपका आ गया उसका पीरियोडिकल्स, यानी कि उसका मैटर, ठीक है, यानी कि जैसे आपकी क्या है कैटलॉग, यानी cataloguing periodicals university library Punjab इतना, ठीक है। अच्छा एक चीज़ आपसे पूछूं मैं, 2000 वैसे इसमें दिख गया होगा आपको, दिख गया सही है, चलो कोई नहीं, नहीं तो इस चीज़ का ध्यान रखना, कई बार आपसे लेटेस्ट ही पूछ लेते हैं, जैसे 2024 चल रहा है तो लेटेस्ट, तो आपको ये क्या है पी इतना आ जाएगा, पी चौबीस आ जाएगा, ये तो आपको सबको मैंने बता दिया। जैसे आपका क्या है पी सोलह, ठीक है। अब पंजाब का कोड क्या है, पंजाब का कोड कैसे निकालोगे, इंडिया कोड क्या है 44, ठीक है। अब इंडिया में पंजाब ढूंढना है तो पंजाब का क्या है 36, इंडिया में दिल्ली ढूंढना है तो दिल्ली का कोड आपको डाल देना है। इंडिया में आप क्या कर रहे हो, उत्तराखंड में रह रहे हो तो उत्तराखंड का, इंडिया में उत्तर प्रदेश, तो इस तरह से आपको ये ध्यान रखना है। यूनिवर्सिटी library क्या है, इसकी पर्सनैलिटी है। मैटर क्या है, पीरियोडिक्स। एनर्जी क्या है, कैटलॉगिंग की बात कर रहे हैं, ठीक है। इस यानी कि स्पेस क्या है, यानी स्थान, स्थान क्या चल रहा है, एस, यानी कि पंजाब का स्थान है।
टी क्या है, टाइम क्या है, 2016 का है। तो ये इस तरह से आपको चीज़ों को ध्यान में रखते हुए चलना है, ठीक है। अब यहाँ से मैं आपसे कहूँ खाली इसे हटा दो, ठीक है, पीरियोडिकल्स यूनिवर्सिटी यानी कि या इसे भी हटा दो। चलो अब इतने का आपको क्या करना है, नंबर निकालना है। यूनिवर्सिटी library इन लिख दो यहाँ पर, इन पंजाब 2000 या फिर यूनिवर्सिटी library पंजाब 2016 लिख दो, या फिर आपको मतलब कुछ भी करके इस तरह से एक कोड बना के देखो, अपने आप बना के देखो, गलत होगा सलत होगा जो उसमें कोई चिंता नहीं है। ये हट गया, ये हट गया। अब इसमें क्या करोगे, इसकी क्या हो जाएगी, मेन क्लास क्या हो जाएगी, एनर्जी क्या हो जाएगी, ये आपको डिसाइड करनी है और कोड बनाना है, ठीक है। फिर आपकी चीज़ें आ जाती हैं, जैसे आपका क्या है, इसमें आ गया यूनिवर्सिटी, जैसे अगर पी एम एस टी के यानी क्रम अनुसार चले तो पी एम एस टी में दो आपका क्या हो जाएगा 2 3 4, तो यहाँ पर क्या था 2 3 4, ठीक है। मैटर अब लिखना कैसे है, सिंबल्स आपको सारे याद है, तो क्या था, पी का क्या था, एम का क्या था, ई का क्या था, फिर आपका क्या स्पेस का क्या था, तो ये आपको इस तरह से लिखने हैं। इन सिंबल्स के बिना आप कोई भी नंबर नहीं लिख सकते, ठीक है। इनको ध्यान रखना, पूरी जो कथा गई हुई है इसमें, इसमें सिर्फ और सिर्फ इन नंबर्स के ऊपर है, ठीक है। चलिए, जैसे आपका क्या है, हिंदी पोएट्री है, जैसे ही आप हिंदी के अंदर का जाओगे हिंदी पोएट्री का नंबर मिल जाएगा, सिंपल है। ये भी आपको मिल जाएगा, ये भी आपको मिलेगा, ये भी मिलेगा, ये भी मिलेगा, और ये सारे के सारे आपको आपकी सीसी में ही मिल जाएंगे। तो इस चीज़ से आपको क्या है, इनको ढूंढना है। सीसी कहीं भी, यानी कि आप इंटरनेट पर डालो Colon Classification वॉल्यूम 6 या फिर एडिशन 6 और उसका पीडीएफ निकाल लो तो आपको मिल जाएगी, या फिर आप क्या है उसको देख लो, तो क्या है ओ सी एल सी की साइट पे या कहीं पर भी आपको देखने के लिए मिल जाएगी। आपको क्या करना है, इनको निकाल के रखना है। आप कमेंट सेक्शन में इनको क्या करिए, लिख के भेजिए, जिससे आपके कहीं ना कहीं चीज़ों को समझ में आए। अगर इस तरह से आप मैं, मैं यानी कि करता रहूँगा और आप क्या करोगे उसका रिप्लाई नहीं करोगे तो कहीं ना कहीं प्रैक्टिकल समझने में आपको दिक्कत होगी, ठीक है। चलिए, आशा करता हूँ आपको वीडियो समझ में आई होगी। वीडियो समझ में आ रही है और नहीं भी आ रही, चलो मा-, मान के चलो आपको नहीं समझ में आ रही, पर जितनी चीज़ें समझ में आ रही, जैसे कि आपका क्या है, इसका टाइटल क्या है, इसका टाइटल क्या है, इसका टाइटल क्या है, ये क्या है, library की बुक होगी, ठीक है। इतना तो आपको पता होना चाहिए, library की हो गई, ठीक है, ये library की हो गई। तो ये आपको तो ये क्या करना है, ये आपको देखने हैं। चलिए ठीक है, फिर आपको बचता है वर्गीकरण के नौ चरण, यानी कि नौ चरण आ जाएंगे। नौ चरण भी ऐसी हैं, यानी कि सिंपल है, नौ चरणों के बारे में ज़्यादा, यानी कि रो टाइटल क्या है आपका, फिर आपके टाइटल्स जो मेन टाइटल होते हैं वो क्या होता है, एनालाइज्ड क्या होता है, ट्रांसफॉर्मिंग टाइटल क्या है, टाइटल इन स्टैंडर्ड टर्म्स क्या है, फिर आपका कल क्लास वर्गीकरण आ गया, फिर वेरिफिकेशन आ गई, ये सारा का सारा यानी सत्यापन यहाँ तक ये आपको बता दूंगा मैं, ठीक है। ये सिंपल है, इसमें ज़्यादा ज़्यादा चीज़ें नहीं है, तो यहाँ से आपको नेक्स्ट क्लास में आपको करा दूंगा। किसी के पास असाइनमेंट बचा हो, ठीक है, क्वेश्चन पेपर बचे हो, पी वाई क्यू कोई से हो, ठीक है, मुझे व्हाट्सअप नंबर पर भेज दो, ठीक है। व्हाट्सअप नंबर पर आप क्या कर दो, सेंड कर दो, ठीक है, या फिर आप मेल कर दो, ठीक है। वैसे तो मैं आपको कहूँगा व्हाट्सअप नंबर पर सेंड कर दो उसका पीडीएफ, ठीक है, पीडीएफ सेंड कर दो आप, या फिर आप क्या बता दो कि कहाँ लिंक, यानी कि आप मुझे ये बता दो कि कहाँ पर है, कौन सी यूनिवर्सिटी से आप हो, और डाउनलोड आपकी यूनिवर्सिटी में कर सकते हो, फैसिलिटी हो तो मैं आपको वो भी आपको करवा के दिखा दूंगा। चलिए, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से शेयर करें। Thank you.